हेलो विद्यार्थियों, गुड मॉर्निंग। मैं डॉक्टर सौभाग्यमल मीना, सहआचार्य, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। आज का अपना जो अध्ययन टॉपिक है वो है स्केल्स इन फिशेज। मछलियों में शल्क क्लास फिशीज में स्किन टू लेयर की बनी होती है। बाह्य अधिचर्म यानी एपिडर्मिस तथा आंतरिक चर्म यानी कि डर्मिस। मछलियों में चर्मीय स्तर शल्कों को उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, अतः इनके शल्कों को डर्मल स्केल्स कहते हैं। Reptiles, birds and mammals terrestrial एनिमलों में शल्क या स्केल की डेरिवेशन एपिडर्मिस से होती है, अतः इनके शल्क एपिडर्मल स्केल कहलाते हैं। पिसेज में स्केल को निम्न प्रकार से विभाजित किया जा सकता है। Number one, basis of origin, यानी कि प्लेकोइड और non placoid scale. Placoid scale जो जिनका ओरिजिन होता है वो एपिडर्मिस एवं dermis. For example cartilaginous fishes. जबकि नॉन प्लेकोइड स्केल का जो ओरिजिन होता है वो डर्मिस से होता है। इनको संरचना के आधार पर निम्न भागों में बांटते हैं। वन is cosmoid, उदाहरण के तौर पे ओस्ट्रेकोडर्म पिसेज जो आज विलुप्त अवस्था में है। सेकंड नंबर गैनोइड, उदाहरण उदाहरण के तौर पर पॉलीपटेरस, लेपिडोसाइरन।
थर्ड पार्ट होता है वो जो बोनी फिशेज रखती हैं उनको बोन्स की रीड्स के आधार पे दो भागों में बांटते हैं। वन is cycloid और सेकंड is ctenoid. Cycloid उदाहरण के तौर में एमिया, कॉमन कार्प्स इत्यादि फिशेज में पाए जाते हैं, जबकि टिनोइड स्केल फ्लंडर्स में पाए जाते हैं। अब बात करते हैं प्लेकोइड स्केल की। प्लेकोइड स्केल कार्टिलेजेस फिशेज में पाए जाते हैं। प्लेकोइड स्केल में एक गोलाकार या रेक्टेंगल यानी कि टेट्राएंगुलर रेमोइड शेप्ड की एक बेसल प्लेट होती है जो डर्मिस में सारपे तथा अन्य कनेक्टिव टिश्यूज की सहायता से मजबूती से जुड़ी रहती है। बेसल प्लेट या आधारी प्लेट से एक पीछे की ओर निकला हुआ स्पाइन होता है। स्ट्रक्चर की दृष्टि से प्लेकोइड सल्क या स्केल टीथ के समान संरचना है, जिसकी बाहरी लेयर या परत दंत के एनेमल समान कठोर ट्रांसपेरेंट पदार्थ विट्रोडेंटिन की बनी होती है। विट्रोडेंटिन के नीचे डेंटिन का एक लेयर पाई जाती है जो मज्जा गुहा यानी पुली कैविटी को घेरे रहती है। मज्जा गुहा से स्केल में blood vessels, nerve fibres, lymph vessels प्रवेश करती है। डेंटिन में अनेक ब्रांच्ड माइक्रो नलिकाएं पाई जाती हैं, जिनमें ओडोंटोब्लास्ट के अनेक लंबे प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेसेज अर्थात जीव द्रव्य प्रवर्ध पाए जाते हैं। ओडोंटोब्लास्ट सेल्स का फंक्शन वो है डेंटिन का निर्माण करना। अब बात करते हैं कॉस्मोइड स्केल्स की। कॉस्मोइड स्केल्स ओस्ट्रेकोडर्म फिशेज में मिलते हैं, जो आज विलुप्त अवस्था में हैं। प्रत्येक कॉस्मोइड स्केल थ्री लेयर का बना होता है। वन is विट्रोडेंटाइन्स, जो पतली एनेमल सदृश बाहरी स्तर विड्रोडेंटिन कहलाता है। नेक्स्ट is cosmin, जो कठोर यूनिसेलुलर डेंटिन सदृश मिडिल स्तर कॉस्मिन कहलाता है। एंड लास्ट आइसोपिडीन, जो बोनी पदार्थ का बना होता है, जिसमें ब्लड वेसल्स युक्त आंतरिक स्तर जिसे आइसोपिडीन कहते हैं का बना होता है। अब बात करते हैं गेनोइड स्केल्स की। Ganoid scale primitive actinopterygian fishes में पाए जाते हैं। ये स्केल सामान्यतः चतुष्कोणीय प्लेटों के समान होते हैं, जो टाइल्स की भांति जुड़कर एक्सोस्केलेटन का निर्माण करते हैं। Ganoid scale chondrostean and holostean fishes में विशेष रूप से विकसित होते हैं। गेनोइड स्केल भी थ्री लेयर का बना होता है, गेनाइन, कॉस्मिन और आइसोपिडिन। गेनाइन स्केल का बाहरी भाग या स्तर एक कठोर इनऑर्गेनिक एनिमल सदृश पदार्थ का बना होता है, जिसे गेनोइन कहते हैं। कॉस्मिन ये डेंटिन के समान दिखाई देता है तथा ये मध्य स्तर बनाता है। आइसोपिडिन ये स्केल का इंटरनल सर्वाधिक मोटा तथा बोनी होता है। अब बात करते हैं साइक्लोइड स्केल की। Cycloid scale bony rigid scale भी साइक्लोइड एंड टिनोइड जो स्केल जो होता है वो उनको बोनी रिजिड स्केल भी कहते हैं। साइक्लोइड स्केल टीलियोस्टोमी फिशेज की विशेषता है। साइक्लोइड स्केल पतले, फ्लेक्सिबल एंड ट्रांसपेरेंट होते हैं। इनका बाहरी एवं मध्य स्तर अनुपस्थित होता है। साइक्लोइड स्केल लगभग राउंडेड होते हैं, जो बीच वाले भाग से मोटे होते हैं। इनका मध्य भाग पोकस कहलाता है, जिसके चारों ओर कॉन्सेंट्रिक वृद्धि रेखाएँ स्थित होती हैं। Cycloid cycloid scale common carp जैसे लेबियो, कटला, रोहिता इत्यादि बोनी फिशेज में मिलते हैं। अब बात करते हैं टिनोइड स्केल की। टिनोइड स्केल का आकार एवं संरचना लगभग साइक्लोइड स्केल के समान ही होती है, परंतु इनके स्वतंत्र भाग पर इन्फिनेटिव स्मॉल कॉम से दांत सदृश स्पाइन मिलते हैं।
ये शल्क आधुनिक टीलियोस्ट फिशेज जैसे पर्च आदि में मिलते हैं। कुछ फिशेज के शरीर पर साइक्लोइड, टीनोइड तथा इनके बीच के इंटरमीडिएट प्रकार के शल्क सभी देखे जा सकते हैं, जैसे फ्लाउंडर्स। अब बात करते हैं modification and variations in scales, अर्थात शल्कों में भिन्नता एवं रूपांतरण। फिश स्केल्स में कई प्रकार के मॉडिफिकेशंस पाए जाते हैं, जैसे शार्क फिशेज के जबड़ों में उपस्थित दंत रूपांतरित स्केल्स होते हैं। प्रेस्टीज के सा टीथ तथा स्टिंग रे के स्टिंग सभी मॉडिफाइड स्केल्स हैं। टेट्राडोन एंड डायोडोन के स्केल लंबे होकर स्पाइंस में रूपांतरित हो जाते हैं। इसी प्रकार सी हॉर्स एंड पाइपिसेज में स्केल संयुक्त होकर बोनी प्लेट्स का एक कवच या आर्मोर बना लेते हैं। अब बात करते हैं शल्कों का उपयोग या usage of scales for classification and identification, अर्थात ये वर्गीकरण तथा पहचान के लिए उपयोगी होते हैं। फिशेज के विभिन्न ऑर्डर्स में स्केल का प्रकार, उनका विन्यास, उनकी संख्या, उनकी आकृति, उनकी संरचना भिन्न होती है, जो आइडेंटिफाई एवं क्लासिफिकेशन के लिए इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट, फॉर डिटरमाइनिंग एज, अर्थात मछलियों की एज ज्ञात करने के लिए।
फिशेज में ग्रोथ स्थिर नहीं होती, अर्थात ग्रीष्म सीजन में जब भोजन की प्रचुर मात्रा होती है तो वृद्धि दर शीतकाल की अपेक्षा अधिक गति से होती है। इसी प्रकार स्केल्स पर उपस्थित ओपन रेज यानी वाइड लाइंस ग्रीष्मकाल में हुई वृद्धि तथा क्लोज लाइन यानी शीतकाल में हुई वृद्धि को दर्शाती है। इस प्रकार वाइड एंड क्लोज लाइन का एक जोड़ा आयु का एक वर्ष दर्शाता है। अब बात करते हैं for estimate numbers of spawning, अर्थात अंडजननों को की संख्या की जानकारी प्राप्त करने के लिए। कई माइग्रेटरी फिशेज में स्पॉनिंग मार्क पाए जाते हैं। एनाड्रोमस माइग्रेशन के दौरान ये फिशेज भोजन ग्रहण नहीं करती तथा कैल्शियम की कमी के कारण इनके स्केल्स में कैल्शियम का इरोजन होता है। ये कैल्शियम इरोजन स्केल्स पर निशान छोड़ जाता है, जिसे स्पानिंग मार्क्स कहते हैं। इन निशानों की संख्या के आधार पर अंडजनन कितनी बार हुआ है ये ज्ञात किया जा सकता है। Thank you. अब।